हेलो गाइज मैं हूँ अमित और गाइज आज हम आपको दिखाने वाले एक बहुत ही कमाल की और शांदर एक्स्पिरिमेंट जो की दो चीजों की मिस्टरंद से होगा यह जो है यह ग्लीसरीन है यह सभी के घर में मिल जाता है लगभग और यह है पोटाशियम बहुत ही मज़ेदार लगेगा यह एक्स्पिरिमेंट तो चलिए देखता है इस दोंगों का मिस्टरंद से क्या बनता है पहले तो हम सबसे पहले जो पोटाशियम पारमेंगा ने था है इसको हम इस पेपर पे डाल लेंगे इसको हम ने यहां पे डाल दिया है और इसको तो ऐसे पेबिल के नहीं जला सकते इसके लिए और एक लख्री की ज़र्वरत है इसके उपर इसको रख दिंगे पर फिर इसमें डालेंगे विक्री आपको दिखाते है थोड़ी सी मात्र में डालके आपको दिखाते है क्या होता है आद देखिए इतना सा मात्रा में आपको दो गालेंगे वाव आप देखा कि थोड़ी सी मत्रा में दोनों चीजों की मिस्टन से क्या हुआ तो हम यह जो चीज है थोड़ी ज्यादा मात्रा में मिलाने वाला है फिर देखते है क्या होता है तो चली इसको करते है फिर इस पेपर से इसको यहाँ पर डाल जिता है क्यों पर आग लग जाएगा तो हम दालने जारे बहुत सारा ग्लिसरीन तो देखिये क्या होता है थोड़ी से ओएट करता है फिर देखिये वाव वाव बहुत बड़ा आग जल चुका है यहाँ पर एकदम से जल गया अब देख सकता है यहाँ पर एक दम से आग जल गई काला काला धुआ भी निकल रहा है इस से इस साइट पर कुछ प्रशिया मभी पाउडर जह गया है जिसमें प्रिसरीन नहीं लगी आप अब दालने पर जाए तो को आइस आपने देखा पॉका यहाँ और अभी शरीन की निक्चर के फितना खटएना हो सकती है यह फूरा लाल हो चुका है अंजर से अब दिखते है फोस हो चुका है अज़र बहुत इंधर से लाल हो चुका है कि अच्छा गुज दिखा वे सब्सक्राइब है कि अच्छा तो आप आप अच्छा सब्सक्राइब है थी को अच्छा जब करते हुआ है तो गाइज आपने देखा कि यह जो दोनों घर में मिलने वाली चीजों की इस्तेमाल से कितना खतरनाक रियक्शन हुआ बहुत ही मज़ेदार रियक्शन था यह जो एक्सप्प्रिमेंट था यह हमने सेप्टी का ध्यान रखके किया है आप ऐसा कुछ घर में करने की कोशिश म